नमस्ते एवरीवन, आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज मैं आपके साथ कॉलीफ्लावर की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं।
सबसे पहले हमने Pool Gobhi को काट के उसको अच्छे से धो लिया है ताकि इसमें कीड़ा वगैरह ना रहे। इसके बाद हम लोग एक पतीले में पानी ले लेंगे और इसमें जैसे ही पानी हल्का गर्म होता है, जो Pool Gobhi हमने काटा था उसको ऐड करेंगे। तो पानी गर्म हो चुका है तो इसमें हम लोग Pool Gobhi ऐड कर रहे हैं। इससे क्या होता है इस तरीके से कि जो कीड़ा रहता है, अगर कीड़ा इसमें रह भी जाता है तो वो मर जाता है और पानी में मिल जाता है और गैस भी नहीं होता है Pool Gobhi खाने से। ये देख सकते हैं उबाल आ रहा है। जैसे उबाल आएगा हम लोग पानी को ड्रेन आउट कर देंगे, क्योंकि इसको हम लोग को बॉयल नहीं करना है, बस उबाल आने तक हम लोग को इसको रखना है। देख सकते हैं हमने जो पानी था उसको निकाल लिया है। इसमें कोई हम लोग ठंडा पानी वगैरह नहीं ऐड करेंगे, इसको एज it is छोड़ देंगे छलनी में ताकि थोड़ा सा ठंडा हो। अब हमने कढ़ाई में दो चम्मच सरसों का तेल मैंने ले लिया है। अब इसको हम लोग गर्म होने देंगे। तेल गर्म हो चुका है। अब इसमें हम लोग गोटा जीरा ऐड करेंगे। जैसे ही गोटा जीरा चटक जाए, अच्छा से अच्छे से फ्राई हो जाए, इसमें हम लोग थोड़ा सा हींग ऐड करेंगे ताकि गैस ना हो, वही गैस ना हो इसीलिए। अब हम लोग इसमें Pool Gobhi ऐड करेंगे। इसमें अब मैं हल्दी ऐड करूँगी। हाफ चम्मच से भी थोड़ा सा कम इसमें मैं हल्दी ऐड कर रही हूँ। अब इन सभी को अच्छे से मिक्स करके हम लोग फ्राई करेंगे। फ्लेम हाई रखिएगा, लो मत रखिएगा, हाई फ्लेम में ही फ्राई अच्छा से होता है। अब इसमें हम लोग नमक नहीं ऐड करें, अब नमक ऐड करें। जैसे हल्का सा फ्राई हो जाता है उसके बाद हम लोग इसमें नमक ऐड करेंगे। नमक स्वाद अनुसार ऐड कीजिएगा। फिर हमने ग्रीन चिल्ली इसमें ऐड किया है, बीच से मैंने चीरा लगा दिया है ग्रीन चिल्ली को। अब इसको थोड़ा सा ढक के पकने देंगे ताकि ये अच्छे से बॉयल भी हो जाए और फ्राई भी हो जाए। मैं थोड़ा सा बीच बीच में ना आप ढक्कन हटा के देख लीजिएगा कि नीचे से जल ना जाए। आप देख सकते हैं ये फ्राई हो रही है अच्छे से।
फिर से मैं इसको ढक दूँगी, ढक के थोड़ा सा फ्राई होने दूँगी। क्योंकि इस रेसिपी में हम लोग पानी का यूज़ नहीं करें, इसलिए हम लोग को ढक के ही Pool Gobhi को फ्राई करना है ताकि अच्छे से पक जाए और फ्राई भी हो जाए। मैंने फ्लेम को जब हम लोग ढक के फ्राई करें तो मैंने फ्लेम को लो कर दिया था, फिर से मैं फ्लेम को हाई कर दी हूँ। अब हम लोग गैस को बंद कर देंगे। ये बहुत अच्छे से फ्राई हो चुका है, जैसे आप देख सकते हैं। अब इसमें मैं कस्तूरी मेथी जो है उसको अच्छे से काट के उसको मैं ऐड कर रही हूँ, Dried kasuri methi. और इसमें थोड़ा सा मैं चिली फ्लेक्स ऐड कर रही हूँ। ये टोटली ऑप्शनल है चिली फ्लेक्स, चाहे तो ऐड कर सकते हैं, चाहे तो इसको स्किप भी कर सकते हैं। अब सबको मिला दूंगी अच्छे से। गैस बंद करने के बाद ही हम लोग सब चीज़ डालेंगे। देखिए अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दी हूँ और ये बिल्कुल बनके तैयार है। आप इसको गरम-गरम राइस के साथ एंजॉय कीजिए, बहुत अच्छा लगेगा। आप इसको रोटी के साथ भी खा सकते हैं, राइस के साथ भी खा सकते हैं। मैं प्रेफर करूँगी रोटी के साथ। देखिए बनके बिल्कुल तैयार है। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, सबके साथ शेयर कीजिए। Thank you.